कोरोना वायरस के बढ़ते कहर को देखते हुए अब सरकारों ने और सख्त कदम उठाने का फैसला किया है। जिन लोगों को होम क्वारंटीन किया गया है वो वास्तव में घर पर रहते हैं या नहीं, कर्नाटक सरकार अब ये जांचने में लग गई है। कर्नाटक सरकार के स्वास्थ्य मंत्री के एस सुधाकर ने कहा कि होम क्वारंटाइन किए गए सभी लोगों को हर घंटे अपनी सेल्फी सरकार को एक ऐप के माध्यम से भेजनी पड़ेगी।
तो इसी को लेकर के कर्नाटका राज्य सरकार अब एक नए ऐप के साथ आई है। इस ऐप का नाम है क्वारंटाइन वॉच। आप देख सकते हैं कि ये गूगल प्ले यानी कि जो आपके फ़ोन का प्ले स्टोर है उसमें ये ऐप उपलब्ध है। और वैसा कोई भी आ, जो व्यक्ति है जिसे होम क्वारंटाइन के लिए रिकमेंड किया गया है वो इस ऐप को अपने फ़ोन पर डाउनलोड कर सकता है या अब उसको करना चाहिए। यहाँ पर सबसे पहले किसी भी स्थिति में, आपात स्थिति में आपको किस किस नंबर पे कॉल करना है वो तमाम नंबर इसके अंदर में दिए हुए हैं। और इसके यहाँ पर जिस व्यक्ति को होम क्वारंटाइन किया जाएगा उसको अपने नाम लिखना है। दूसरा पेज दूसरा पेज है जिसके अंदर में आपके क्वारंटाइन की अवधि कि आपको 14 दिन के लिए कब रिकमेंड किया गया और कब से कब तक आपको क्वारंटाइन में रहना है, होम क्वारंटाइन में, वो जानकारी है। इसके साथ बाकी जानकारियाँ आपकी हैं जो कि इसके अंदर में आपको देनी है। इसमें सबसे अहम जानकारी है ये click and photo. Click and photo यानी इस ऐप पर एक बार आने के बाद हर आधे घंटे से एक घंटे के दरमियान, यानी ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे के बीच आपको अपनी एक फ़ोटो खींच करके इस ऐप पर लोड करनी है।
कर्नाटक सरकार की तरफ से जारी इस आदेश में ये कहा गया है कि सेल्फी या फिर तस्वीर को जीपीएस लोकेशन ऑन करने के साथ खींचकर भेजना होगा, जिससे जगह का पता चल सके। होम क्वारंटाइन हो चुके व्यक्ति की तरफ से हर घंटे भेजे जाने वाली फोटो को सरकार की वेरिफिकेशन टीम चेक करेगी और अगर इसमें कुछ अनियमितता पाई गई तो उसे बड़े क्वारंटाइन सेंटर में भेजा जाएगा।
तकरीबन चालीस हज़ार लोग शुरू में कर्नाटक में होम क्वारंटाइन में थे जो कि विदेश से आए थे। अब ये चालीस हज़ार लोग प्रतिदिन जाके, उनमें से तकरीबन बीस से तीस हज़ार के करीब लोग बेंगलोर में थे। उनको प्रतिदिन जाके वो घर में हैं कि नहीं हैं ये देखना फिज़िकली पॉसिबल नहीं था। इसकी वजह से एक ज़रूरत शुरू से थी कि उन वो अपने घर में रह रहे हैं कि बाहर आ रहे हैं, इसको पक्का किया जाए। ये ऐप क्या करती है कि उनको हर एक घंटे में अपनी सेल्फी भेजने के लिए उनको कहा जाता कहा गया है और ये ऐप वो डाउनलोड प्ले स्टोर से करके हर एक घंटे में अपना सेल्फी भेजेंगे और जीपीएस आएगा।
आपको बता दें कि कर्नाटक में अब तक कोरोना वायरस के तिरासी मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें से तीन की मौत हो चुकी है और पांच रिकवर हो चुके हैं। कर्नाटक में कोरोना वायरस के कुल पॉजिटिव केसों में से 25 प्रतिशत संक्रमित व्यक्ति से संपर्क में आने की वजह से हुए। इन प्राइमरी कॉन्टैक्ट्स को घर में क्वारंटीन करना राज्य सरकार के लिए एक बड़ी चुनौती है, जिसके चलते सरकार ने सेल्फी भेजने का फैसला किया है। Bureau report, Zee Media.